नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash Yadav. Robinhood, Binance, Coinbase और अब उसके बाद नंबर लग गया है eToro का। eToro ने भी देखिए चार टोकन्स को आपका डीलिस्ट कर दिया है, कॉइन या टोकन जो भी आप समझें उनको डीलिस्ट कर दिया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और binance ने भी कुछ पेयर्स को और डीलिस्ट किया है, काफी अफरा तफरी मच गई है कि आखिर ये हो क्या रहा है, binance ये क्या कर रहा है, रोज डीलिस्ट करे जा रहा है, आखिर ऐसा क्या हो गया अचानक से। इसका कहीं ना कहीं जो कारण निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है जो टर्म एंड कंडीशन अभी चेंज की है। जो भाई बड़े बड़े हस्तियां हैं वो अब इसी चीज को टारगेट कर रही हैं कि binance ने जो है ये जो अभी recently term and condition change किए हैं उसका ये फायदा उठा रहा है और कहीं ना कहीं पीछे SEC का डंडा ये सब चल रहा है। तो चलो डिस्कस करते हैं, बाकी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पहले लेते हैं हम eToro US। eToro का नाम आपने अच्छे खासा सुना होगा क्योंकि ये लगभग देखिए 140 कंट्रीज में काम करता है, तो छोटा मोटा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। ये कहो कि ये केवल रॉबिनहुड की तरह अमेरिका में ही काम करता है अपना, ऐसा नहीं है। eToro तो आप मान लीजिए स्टॉक मार्केट में भी है और अपना cryptocurrency में भी है, 140 देशों में इसका व्यापार फैला हुआ है। अब इसने क्या करा है, इसके सामने भी वही प्रॉब्लम। और मैंने आपको कल एक वीडियो में ये कहा था कि कहीं ना कहीं अब जो SEC है वो पीछे लोगों को जो है प्रेशर डाल रहा है कि भाई आप लोग इस तरीके से इन सबको हटाओ, यानी सीधा सीधा एक्सचेंज को टारगेट ना करके टोकन्स को, कॉइन्स को, डेवलपर्स को, इनको धीरे धीरे धमका रहा है। अब कहीं ना कहीं ऐसा ही प्रेशर eToro पर भी आया है और eToro ने MANA, ALGO, matic और डैश इन चार टोकन्स को अपने यहां से हटाने का प्रोग्राम सेट कर दिया है। यानी कि अब यूएस के लोग इन चार टोकन्स में किसी तरह की कोई ट्रेडिंग सेल परचेज नहीं कर सकते। अब होगा क्या, जैसे आपने देखा रॉबिनहुड पर जब बात आई तीन की, यानी कि MANA, वो सॉरी matic, सोल और ADA, तो उस टाइम देखा आपने अच्छा खासा में तीन में प्राइस गिरा और लगभग 25 से 30% तक प्राइस में डाउनफॉल आया था। ऐसे ही जब आपने देखा कि crypto डॉट कॉम पर इंस्टीट्यूशंस की बायर और सेलिंग यानी उनको जो सर्विस थी वो बंद की गई, तब भी आपने देखा कि प्रेशर अच्छा खासा बना। अब eToro पर भी ये न्यूज निकल के आ रही है कि इन चार टोकन्स में उन्होंने अपने यहां से काम फिनिश कर दिया, यानी कि डिलिस्ट करना खत्म शुरू कर दिया। तो हो सकता है कि इनमें देखिए थोड़ा बहुत आपको गिरावट महसूस हो या नजर आए, क्योंकि अब यूएस के लोग तो यहां से निकलेंगे भाई, और तो कहीं सबको दिक्कत ठीक है। eToro में केवल यूएस की बात कर रहा हूं, तो eToro जो और बाहर देशों में जो काम कर रहा है वहां कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन भाई यूएस में भी तो लोग बहुत हैं जो crypto में अपना इन्वेस्ट करके बैठे हैं। तो अब eToro में से भी लोग निकालेंगे, पैसा निकालेंगे निकालेंगे तो भाई फिर देखिए कहीं ना कहीं इसमें फिर से इन चार टोकन्स में आपको गिरावट नजर आ सकती है। ध्यान रखिएगा, MANA, ALGO, MATIC और डैश, कुल मिला के अब eToro ने ये काम, यानी कुल मिला के अगर अगर महसूस करो तो देखो अब यूएस से पलायन हो रहा है, यूएस से cryptocurrency धीरे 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 सरक रही है। तो कहीं ना कहीं क्या है, पीछे SEC का डंडा, ये SEC ने सारा जो है काम खराब कर रखा है। और सबका समस्या वही है कि यहां पर आपको बताऊं, वैसे तो SEC ने जो लिस्ट दी है सड़सठ टोकन्स की दी है, लेकिन यहां आप एक चीज देखिए कि यहां एक्सचेंज भी अपने हिसाब से इनको डीलिस्ट कर रहे हैं। देखिए रॉबिनहुड ने ADA, matic और सोल का नाम लिया कि हम इनको डीलिस्ट करेंगे। eToro ने देखिए केवल matic कॉमन है, ठीक है, यानी कि MANA, ALGO, matic और डैश, इन चार का नाम लिया। तो अब क्या हुआ, अगर देखा जाए तो सोल और ADA eToro ने नहीं शामिल किए, जबकि वो भी है तो सिक्योरिटी। तो यहां क्या है कि यहां कहीं ना कहीं ये एक्सचेंज भी जो है अपने हिसाब से, यानी अपनी मनमानी कर रहे हैं, अपने हिसाब से डीलिस्ट कर रहे हैं। अगर यही हाल रहा तो डीलिस्ट तो ये सारे के सारे होंगे, लेकिन ये करेंगे अपने हिसाब से, जो इनको ठीक लगेगा, जिसमें इनको लगता है कि ट्रेडिंग शायद कम हो रही है, इनके इनको कोई ज्यादा पूछ नहीं रहा है, उनको शायद ये पहले पहले डीलिस्ट करेंगे। तो साहब ये है कि यहां जो कॉमन हो गया वो हो गया matic. तो देखिए matic देखा जाए तो भाई इंडियन प्रोजेक्ट है, तो हो सकता है कि भाई यूएस में ज़्यादा लोग इसमें ना ट्रेड करते हो, ना ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट करते हो। तो यहाँ आप एक चीज़ देख लीजिए, matic कॉमन हो गया है, यानी कि वहाँ रॉबिनहुड में भी और आपका eToro में भी। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जिस, जिसके पास भी matic की होल्डिंग है, लेकिन टेंशन नहीं और ना ही पैनिक सेलिंग, जिसके पास भी है होल्ड करके रखिए, क्योंकि भाई केवल यूएस में ये सब हो रहा है, ऑल ओवर वर्ल्ड और कहीं नहीं हो रहा है। तो आप ये कहोगे यूएस में हो गया तो हर जगह से डीलिस्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं है। देखिए matic मैं तो नहीं कहूंगा कि आप सेल करो, बाकी आपका अपना डिसीजन है जैसा आपको ठीक लगे। है वो है binance का डीलिस्ट करना। देखिए मैंने आपको कल भी एक दोपहर के वीडियो में दी कि भाई इन्होंने क्या क्या डीलिस्ट किया है, यानी पेयर्स जो है डीलिस्ट कर रहा है। आज इन्होंने जो डीलिस्टिंग के लिए फरमान जारी किया है वो है बीएनबी पेयर हटा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं देखिए बीएनबी के साथ दिक्कत चल रही है, तो हो सकता है इसी वजह से उन्होंने ये सब काम करना शुरू किया है, क्योंकि जो इन्हें टर्म एंड कंडीशंस जो इन्होंने अभी बदली हैं उसका ये फायदा उठा रहे हैं, क्योंकि उसमें इनको किसी को कोई सूचना नहीं देनी है, उन्हें अपनी मर्जी से जो है ये सब कर देना है। तो वही हो रहा है। और कहीं ना कहीं जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं, जो बड़े लोग हैं जो बात कर रहे हैं इस बात पे, तो वो इसी चीज को टारगेट कर रहे हैं कि binance ने इसीलिए टर्म एंड कंडीशंस चेंज की, क्योंकि उसको भी दिखाई दे रहा है आगे क्या हो रहा है। तो अब यहां binance ने तीन स्टेप में देखिए छह सात टोकन्स को अपने यहां से पेयर में से डीलिस्ट करना है, तो वो मैं आपको बता देता हूं। चौदह तारीख से ये ड्रामा शुरू होगा, ठीक है, three A M U T C time रहेगा। डैश और I L V B N B pair से खत्म कर दिए जाएंगे, ध्यान रखिएगा। उसके बाद दूसरे नंबर का जो ड्रामा शुरू होगा वो होगा आपका सिक्स ए एम UTC। ये टाइम बता रहा हूं, तारीख आपकी चौदह तारीख ही रहेगी। और आपका एमसी और मीना ये दो टोकन आपके बीएनबी पेयर से हटा दिए जाएंगे। अब तीसरा ड्रामा जो शुरू होगा वो होगा 8 AM UTC, time अलग अलग है, डेट सेम है, यानी कि 14 तारीख यानी 14 जून, ठीक है। अब यहां पर पीपल और ZEC ये दो टोकन आपके जो है BNB pair से हटा दिए जाएंगे। तो आपने देखा कि मैंने 6 यहां पर बताए, कल भी आपको 5-6 बताए थे। तो ये हो क्या रहा, रोज क्यों ये सब ड्रामा चल रहा है भाई? अब ये binance ही बता सकता है कि आखिर क्या है ये सब, क्यों आपने इतनी जल्दी जल्दी ये स्टेप ऐसे लेने शुरू किए हैं। कहीं ना कहीं देखिए एक्सचेंजों का कुछ नहीं बिगड़ता, बिगड़ता किसका है? एक इन्वेस्टर का। विश्वास किसका टूटता है? इन्वेस्टर का, कि वो cryptocurrency में क्या सोच के आया था और ये सब ड्रामा हो क्या रहा है। तो देखिए साहब, अब ये इनके अपने अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उसी हिसाब से सारी कार्रवाइयाँ आपको ये दिखाई दे रही हैं। लेकिन मेरा काम है आप तक रिसेंटली जितनी जल्दी हो जाए खबर को आप तक पहुंचा देना। तो भाई देख लीजिए, मैंने आपको eToro का भी बता दिया, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इधर binance ने जो जो डीलिस्ट करना शुरू किया है पेयर्स को BNB के, तो वो भी आप थोड़ा सा ध्यान देखिए, क्योंकि कल 14 तारीख है, तो उससे पहले अगर आपका कुछ है इनमें तो आप अपने आप इनको ट्रांसफर कीजिए, कुछ भी कीजिए, लेकिन इनमें आपका मामला खत्म हो जाएगा, इसलिए उससे पहले ही आप ये सब कर लें तो बेहतर रहेगा। अब आपका देखिए जो आप अभी देख रहे हैं रिसेंटली हल्की सी ग्रीनरी नजर आ रही है बीटीसी में, यानी कि 26,100 पर अभी ट्रेड कर रहा है। सिर्फ इसलिए कि सुबह आपने एक बहुत ही पॉजिटिव और मस्त न्यूज सुनी, वो था SEC चेयर गेंसलर का एक तरह से रफा दफा करना, भाई आप यहां से आप निकल लो। लेकिन देखिए अभी वो एक प्रपोजल आया है और एक सांसद ने ये सब रखा है, अब उस पर क्या होता है वो तो आगे की बात है। लेकिन ये है कि कहीं ना कहीं वो जो अब अमेरिका के जितने भी सांसद हैं, पॉलिटिशियन हैं, उनको ये लगता है कि गेंसलर कहीं ना कहीं ये स्टेप गलत उठा रहे हैं और इसका फायदा कहीं ना कहीं अदर कंट्रीज को मिल रहा है, जैसे कि चाइना, हांगकांग, ये सब क्या है इसी चीज़ का फायदा उठा रहे हैं कि जो अमेरिका में उल्टा सीधा हो रहा है। तो अब भाई जो हेड होता है उसी पर गाज गिरती है, और यहाँ गैरी गेंसलर का तो कंफर्म है कि वो सिर्फ जो है ना अपनी पर्सनल खुन्नस टाइप की निकाल रहे हैं, तो इसलिए उनके खिलाफ ये मोशन आया है, एक तरह से प्रपोजल आया है कि भाई इनको हटाओ और SEC को पूरा जो है एक तरह से रीस्ट्रक्चर करो, यानी उसको पूरी तरीके से उसमें दोबारा से अपॉइंटमेंट वगैरह जो भी होते हैं उस तरीके से करो। तो जो भी है प्रपोजल आया, प्रपोजल में क्या होता है आगे वो बात की बात है, लेकिन कहीं ना कहीं ये पॉजिटिविटी हल्की सी आई कि ठीक है गेंसलर का यहां से निकल रहा है, अच्छी बात है। तो बस उसी की वजह से मुझे लगता है कि अभी आपको ये थोड़ा सा हरियाली नजर आ रही है। BNB अभी आपका देखिए 235 डॉलर पर है, तो BNB अभी भी आपका पैनिक में है। आप ये कहो BNB में किसी तरह की अभी कोई पॉजिटिविटी आ रही है, बिल्कुल नहीं आ रही है साहब। BNB को तो वो कहते हैं कि जैसे तैसे बस संभाला जा रहा है जो ये पैनिक चल रहा है। तो ये कहो कि binance में सब कुछ अच्छा चल रहा है, ऐसा नहीं है। और मैं आपको पर डे इसीलिए अपडेट कर रहा हूं कि binance में कल क्या हुआ वो भी बताया और आज देखिए क्या कर रहा है वो भी बता रहा हूं। तो इसी चीज से आप समझ जाइए कि binance में सब कुछ सही नहीं चल रहा है।
बहुत कुछ छुपाया जा रहा है। तो वही है, जो आता जाएगा मैं आपको जो है सामने निकाल के सारी चीज़ें बताता जाऊंगा। आज शाम का इंतजार रहेगा कि भाई यूएस का सीपीआई डाटा आना है, वो पॉजिटिव आता है या नेगेटिव आता है, उसके हिसाब से फिर कल जो एफओएमसी की मीटिंग होनी है उसमें इंटरेस्ट रेट का क्या रहता है, वो सारी चीज़ें आप शाम को आप छः साढ़े छः के आसपास रेडी रहिए, उसके देखते हैं मार्केट में क्या। फिर उससे पहले आप देख रहे हैं ये हरियाली जो है शायद हो सकता है उसी की वजह से थोड़ा बहुत ये आप जो ग्रीनरी है, मैंने कहा था ना उससे पहले पप डब थोड़ा बहुत हो सकता है, तो हो सकता है उसी का कारण हो जो ये आप देख रहे हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।